सबसे पहले तो ये जानते हैं कि लाख उत्पादन क्या है। लाख केरिना लाका नामक कीट से उत्पादित होने वाली प्राकृतिक राल है। यह पलास, बेल एवं कुसुम के वृक्षों पर पाले जाते हैं। शाखाओं से रस चूसकर ये अपना भोजन प्राप्त करते हैं और अपनी सुरक्षा के लिए राल का स्राव से कवच बना लेते हैं। यही लाख होता है।
कीट और रोग का बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं। जैसे कीट का समस्या में परभक्षी होते हैं और पर, परजीवी होते हैं। परभक्षी में ज़्यादातर सफ़ेद तितलियाँ और काला तितली होता है। सफ़ेद तितली का नाम होता है यूब्लेमा अमेबिलिस और काला तितली का नाम होता है सिंकोला पल्वेरिया, जिससे जिसके वजह से लाख में 30 से 40 प्रतिशत का नुकसान होता है आ, किसान भाइयों के लिए। और परजीवी में ज़्यादातर टकाडी पेगस टकाडी करके एक परजीवी आता है जो लाख को लाख के लाख का अंद, अंदर से खा के खोखला बना देता है, जिसके वजह से ला उत्पादन में बहुत सारे नुकसानदायक होता है। तो उसके अलावा जो रोग है उसमें फफूंद का होता है, काला फफूंद होता है जो बरसात में आपको देखने के लिए मिलता है, लाख के ऊपर काला फफूंद बहुत आ जाता है, उसके वजह से भी लाख का ला का नुकसान बहुत होता है। अब हम लोग इसका प्रबंधन के बारे में देखते हैं। लाख का खेती में कीट और रोग प्रबंधन बहुत मुख्य होता है, बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। जैसे इसको हम लोग कंट्रोल नहीं करेंगे तो जैसे मैंने बोला 30 से 40 प्रतिशत का नुकसान होता है, तो वो आ, उसको रोकने के लिए हमको उसमें प्रबंधन करना बहुत ज़रूरी ज़रूरी होता है। आ, इसमें पहले से हम लोग को आ, जैसे ला ला भी एक कीट है, इसीलिए इसमें हमको केमिकल मतलब रासायनिक प्रबंधन पे जाने से पहले हमको कुछ दूसरे ऐसे विधि विधान है जिसमें से हम लोग इस आ, कीट और रोग का बात को आ, रोग का समस्या को कम कर सकता है। तो उसमें एक है जैसे ब्रूड लैक, जब हम लोग मतलब बिहन लैक जब चढ़ाता है पेड़ों में, वो चढ़ाने से पहले हमको थोड़ा अच्छा वाला बिहन लैक, जैसे उसमें कीट का आ, समस्या कम हो या अच्छा वाला बिहन लाख को हम लोग बिहन को चढ़ाएंगे तो उसमें भी आ, बहुत सारे आ, ये जो कीट और आ, कीट का समस्या है उसको कम कर सकता है। उसके उसके बाद हम लोग ये जो नायलॉन मेश करके एक आता है, मेश जो जाली होता है, साठ एम एम का जाली होता है, वो हम जाली का भी उपयोग कर सकता है, जहाँ पे बिहन को जाली में लगा के हम लोग बांधने से कीट का जो उसके अंदर में जो पहले से कीट है वो बाहर नहीं निकल पाता है, सिर्फ हम लोग का जो ला का क्राउलर्स है वो ही बाहर निकलेगा और वो शिशु शिशु बोलता है उसको, क्राउलर्स को, वो बाहर निकल के टहनियों पे बैठ जाके ला का उत्पादन शुरू करेगा।
तो उसके अलावा आप लोग ये भी कर सकता है कि जब हम आप लोग बिहन को बांधते हैं, उसके बाद जब ये न, शिशु कीट निकल जाने के बाद तुरंत ही आप ये जो पुंकी बोलता है उसको उसको निकाल देने से भी कुछ कीट समस्या को कम कर सकता है। उसके बाद एक और यह है, ये है रासायनिक का ही एक तरीका है, उसको बोलता है हम बिहन का ट्रीटमेंट। बिहन लाख को हम लोग रासायनिक केमिकल्स में पाँच दस मिनट के लिए डुबा के उसको बांधने से भी ये कीट का समस्या कम हो, हो जाती है, हो जाता है। तो हम लोग रासायनिक कौन सा कौन सा रासायनिक हम लोग इसमें इस्तेमाल करते हैं उसके बारे में मैं थोड़ा जानकारी देना चाहता हूँ। तो पहले से ये इसमें ऐसे लाख भी एक कीट है, इसीलिए हम लोग जो भी रासायनिक मिलता है मार्केट में उसको हम लोग स्प्रे नहीं कर सकते इसमें, क्योंकि लाख भी मरने का ज़्यादा चांसेस रहता है। इसीलिए हम लोग इस पे कुछ संशोधन करके कुछ ऐसे वाला ऐसा रासायनिक केमिकल्स को हम लोग रेकमेंड कर रहा है जिसमें हमको ला का आ, मरना कम होता है, ला, ला नहीं मरता है, या या जो परभक्षी या परजीवी कीट जो है उसका कंट्रोल होता है। तो उसमें पहले आता है कि पिप्रोनिल डेढ़ एम एल मात्रा में प्रति लीटर पे आ, आ, मिला के छिड़काव करना होता है। और स्पाइनोसैड होता है एक केमिकल, स्पाइनोसैड स्पाइनोसैड दो एम एल प्रति लीटर पे मिला के स्प्रे करना होता है, छिड़काव करना होता है। इंडॉक्साकार्ब आधा एम एल प्रति लीटर पे मिला के छिड़काव करना होता है। एथोफेनप्रॉक्स दो एम एल प्रति लीटर पे मिला के छिड़काव करना होता है। तो इसमें आप बिहन लाख को ट्रीटमेंट करने के लिए भी इसी केमिकल्स को इस्तेमाल कर सकता है। आप इसी केमिकल्स से बिहन लाख को ट्रीटमेंट करके भी आप चढ़ा सकता है टहनियों पे। आ, आ, या नहीं तो इसका जो जब लाख का खेती होते रहेंगे उस टाइम पे भी इसी केमिकल्स को आप लोग इस्तेमाल करना है। अब आ, आप लोग का ये जो ला में रोग का प्रबंधन जो है आ, इसमें आ, मैंने जैसे बोला आपको काला फफूंद का रोग ज़्यादातर लगता है, उसका प्रबंधन के लिए आप कार्बनडाइजिम इस्तेमाल कर सकता है। कार्बनडाइजिम एक ग्राम प्रति लीटर पानी में मिला के आप जब कीटनाशक छिड़काव करेंगे उसी के साथ में इसको भी मिला के छिड़काव कर सकता है। और इसमें आपका जो ला का खेती है, इसका जो जब खेती होते रहेंगे उसके उस टाइम पे कब इसका छिड़काव करना है ये भी बहुत ज़रूरी है। ये ये जानकारी भी बहुत ज़रूरी है कि कब छिड़काव करना है कब नहीं करना है, क्योंकि आप लोग नरकीट निकलने के टाइम पे छिड़काव करेंगे तो नरकीट का नरकीट का भी जान जा सकता है और उसके वजह से भी ला उत्पादन में बहुत मात्रा कम पड़ जाएंगे। इसीलिए आपको ये भी ध्यान रखना होगा, आप इसमें हम लोग बोलते हैं कि तीन बार छिड़काव करने के लिए बोलता है। रासायनिक को हम लोग छिड़काव संचारण के 30 दिन के बाद, 60 दिन के बाद और 90 दिन के बाद करना होता है। और ये भी ध्यान रखना होता है कि उस समय पे नरकीट ना निकले।